दोस्तों आज की वीडियो के अंदर बात करेंगे बेस्ट moving average की, और ये जो moving average की हम बात कर रहे हैं ये पीरियड वाइज नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं SMA versus EMA, यानी simple moving average और एक्सपोनेंशियल moving average दोनों के अंदर कौन ज्यादा बेटर रिजल्ट देगी। एक स्टॉक है, एक स्टॉक पे हम पूरा बैक टेस्टिंग करेंगे, दस हजार पे इन्वेस्टमेंट से शुरुआत करेंगे और अपनी जो strategy है जिसकी हम लगातार दस पंद्रह दिन से बात कर रहे हैं, जिसका नाम है rsi breakout. RSI breakout के ऊपर ही हम ये काम करके देखेंगे। पहले SMA लगाएंगे, फिर EMA लगाएंगे और चेकआउट करेंगे किसने ज़्यादा पैसा बना करके दिया। दोनों में डिफरेंसेस क्या होते हैं, छोटा सा आपको डेमो दे देता हूँ। बाकी हमारे चैनल के ऊपर स्पेशली SMA कैसे डेवलप्ड होती है और EMA कैसे डेवलप्ड होती है, इसके एक डेडिकेटेड वीडियोस है, आप जा करके देख सकते हैं। बाकी मैं बता देता हूँ, simple moving average बेसिकली बहुत ही सिंपल होती है। क्या होती है, अगर दस दिन की आपको कोई एवरेज निकालनी है किसी भी चीज़ की, तो वो दस दिन का क्लोजिंग प्राइस कैच करेगी, डिवाइडेड बाय टेन करेगी, फिर आपको एक प्राइस आ जाएगा। तो वो क्या है, वो एक सिंपल वे में ऐसे चलती रहती है। लेकिन एक्सपोनेंशियल moving average क्या करती है, जो रिसेंटली के पीरियड्स होते हैं, मान लेते हैं कि हम बीस दिन की moving average यूज कर रहे हैं, तो जो रिसेंटली के पांच दिन है, है ना, जो पांच दिन है रिसेंटली के, उसकी ज्यादा वेटेज लेगी और पुराने दस पंद्रह जो दिन है उसकी वेटेज कम लेगी। यानी जो रिसेंटली डाटा आ रहा है उसको ज्यादा अहमियत देती है। तो ये क्या करती है, ये आपको थोड़ा सा एंट्री जल्दी कराने में मदद करती है और थोड़ा सा एग्जिट भी जल्दी कराने में हेल्प करेगी। अब इसके एडवांटेज भी हो सकते हैं, इसके डिसएडवांटेज भी हो सकते हैं। खैर आज की वीडियो में एक बार बैक टेस्ट करके देखते हैं और देखते हैं दोनों के अंदर कौन सा बेस्ट काम करते हुए दिखाई देता है। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. तो दोस्तों बैक टेस्टिंग करेंगे स्टॉक के ऊपर। स्टॉक का नाम है वोल्टास। हमारे व्यूअर्स ये भी कह रहे हैं कि वोल्टास के ऊपर ही बैक टेस्टिंग क्यों, क्यों आप स्टॉक बायस्ड हो? ऐसा बिल्कुल नहीं है। आ, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि शायद आपको नेक्स्ट वीडियो निफ्टी और बैंक निफ्टी आ, दोनों की बैक टेस्टिंग के ऊपर दूंगा, ताकि आप थोड़े इंडेक्स वाइज भी देख सके कि कौन सी चीज़ बेटर काम कर रही है। वोल्टास पे करने का मेनली रीज़न ये है क्योंकि ये जितनी भी बैक टेस्टिंग है मैं मैनुअल कर रहा हूँ, इसमें थोड़ा टाइम लगता है। तो पुरानी बैक टेस्टिंग ऑलरेडी करी हुई है, तो नई बैक टेस्टिंग करी, उसमें एक टाइम स्पेंड करा, तो पुराने वाला जो काम करा हुआ है उसका समय बच जाता है। दैट्स वाई रीजन वोल्टास को वापस कंसीडर कर रहे हैं। बाकी मेरा प्रॉमिस है शायद मैं आपको कल ही बैंक निफ्टी और निफ्टी के ऊपर जो हमारी strategy rsi breakout वाली उसके ऊपर वीडियो प्रेजेंट करने की पूरी कोशिश करूंगा। चलिए अब strategy क्या है, जिनको नहीं पता उनको बता देते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आरएसआई।
हम इंडिकेटर वाले सेक्शंस में जाते हैं और यहाँ पर एक इंडिकेटर लगाते हैं जिसका नाम है आरएसआई। तो ये देखिए, अच्छा मैंने इंडिकेटर ही लिख दिया गलती से, आरएसआई। चलिए, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, और इस इंडिकेटर की सेटिंग्स में अगर हम जाते हैं तो कुछ मॉडिफिकेशंस करेंगे। सबसे पहले जो मॉडिफिकेशन है वो है कि moving average की लाइन को हमें लगाना है, तो उसको हम चेक मार्क करेंगे। तो ये देखिए आरएसआई की लाइन के नीचे एक moving average की लाइन आ गई है। दोनों लाइनों को बोल्ड कर देंगे ताकि विजिबिलिटी हमें अच्छी दिखे। देखिए विजिबिलिटी अच्छी है, वॉयलेट कलर की लाइन है आरएसआई की, नीचे लगा दी है simple moving average. और यहाँ पर देखिए जो ये moving average की लाइन है ये SMA पे लगी हुई है, यानी simple moving average लगी हुई है। तो इस पर क्लिक करके हम इसको EMA कर देते हैं। अब ये बन गई है एक्सपोनेंशियल moving average, यानी आरएसआई के जो रिसेंटली के डाटा होंगे, रिसेंटली की जो मूवमेंट होगी उसको ये थोड़ा सा ज़्यादा अहमियत देगी, तो ज़्यादा थोड़ी सी करीब चलेगी आरएसआई के, ठीक है ना, थोड़ा सा पास चलेगी ये, एंट्री भी जल्दी देगी और एग्जिट भी जल्दी देगी। अब इसका बैक टेस्टिंग में क्या रिजल्ट आया उसको दोस्तों आज की वीडियो में देखेंगे। तो कुल मिलाकर के हम इसको ओके कर देते हैं। स्ट्रेटजी क्या है हमारी, जैसे हम आपको काफ़ी दिनों से बता ही रहे हैं, लेकिन मैं बार बार इसलिए बताता हूँ हर वीडियो में क्योंकि बहुत सारे नए लोग आते हैं वीडियो के अंदर, वो पहली बार आते हैं, उनको नहीं पता कि पुराने दिनों में क्या बात हुई, तो उनको थोड़ा सा आइडिया लगे। तो स्ट्रैटेजी दोस्तों बड़ी सिंपल है आरएसआई की। हम क्या करते हैं, जब भी आरएसआई moving average की लाइन को ब्रेक करके ऊपर जाएगा तो हम ये कंसीडर करते हैं कि मार्केट के अंदर एक अप मोमेंटम आ सकता है, अप साइड एक मोमेंटम स्टैब्लिश्ड होगा, ठीक है। तो ये दोस्तों ये है कि ऊपर गया तो अप साइड का मोमेंटम, और जैसे ही देखिए यहाँ पर नीचे की तरफ आता है आरएसआई तो हम इसको कंसिडर करते हैं डाउन मोमेंटम। तो कुल मिलाकर के दोस्तों ये चीज़ हम यहाँ कंसिडर करते हैं, दैट्स इट. सारे ट्रेड सिर्फ लॉन्ग के ही कंसीडर करते हैं, शॉर्ट का कोई ट्रेड कंसीडर नहीं करते, क्योंकि इसका एक मेन रीजन है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वन मंथ के टाइम फ्रेम की। काफ़ी लोग कहेंगे वन मंथ का टाइम फ्रेम तेरा दिमाग खराब है, कौन यूज़ करता है यार वन मंथ का टाइम फ्रेम, हमने तो आज आज तक पाँच दस पंद्रह मिनट से ज़्यादा टाइम फ्रेम ही यूज़ नहीं करा। तो मैनी ट्रेडर्स ऐसे हैं जो मार्केट में सिर्फ इंटरडे करते हैं, तो उससे ज़्यादा की उनको ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन वन मंथ का टाइम फ्रेम यूज़ करने का मेनली रीज़न यही है कि स्टॉक इस टाइम फ्रेम के अंदर दो गुना, तीन गुना, चार गुना, दस गुना होते हुए हमने देखा है। तो जब कोई चीज़ दस गुना होती है तो हो सकता है एंट्री में आपका टू एक्स चला गया, एग्जिट में टू एक्स चला गया, बीच का छः एक्स तो कमा पाओगे। तो यानी मोमेंटम बड़ा होता है तो उस मोमेंटम में बीच का पार्ट कमाने में आसानी होती है। तो जो लोग इंडिकेटर को गाली देते हैं बड़े टाइम फ्रेम पे, वन मंथ के टाइम फ्रेम पे जो इंडिकेटर चाहे वो लगा करके देखो, तो बीच का पार्ट खाना आपके लिए आसान हो जाता है। और जो भी लोग हैं जिन्होंने भी इनको इन्वेंट करा है, आरएसआई है या बहुत सारे जो moving averages है, क्या वो इंट्राडे trading के लिए उन्होंने इन्वेंट किया था? उस टाइम पे तो होती भी नहीं थी इंट्राडे trading, है ना। तो वो भी थोड़ा लंबा समय लेकर ही मार्केट के अंदर रुझान लेकर ही मार्केट में ट्रेड अपॉर्चुनिटी ढूंढते थे तो वो भी ये इंडिकेटर इसलिए डेवलप उन्होंने नहीं करा था कि आप इंटरडे ट्रेड करने जाओगे इससे, और इंटरडे ट्रेड में प्रॉब्लम यही होती है, मोमेंटम छोटे होते हैं, एंट्री जब मिलती है तब लेट हो जाते हैं, एग्जिट तब मिलता है तब लेट हो जाते हैं, तो जो मोमेंटम आता है उसमें बीच का पार्ट नहीं खा पाते हम, और इसी वजह से इंडिकेटर्स को गाली पड़ती है। हालांकि इंडिकेटर अपनी तरीके से मस्त काम कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए, तो ये समझ में आ गया। वन मंथ का टाइम फ्रेम यूज़ करोगे, एक वीडियो भी मैंने बनाई थी वन मंथ का time frame versus one week time frame, और एक वीडियो मैंने बनाई थी वन मंथ का time frame versus one day का टाइम फ्रेम। दोनों वीडियो आई बटन पे दे रहा हूँ, आप चाहे तो उसको देख सकते हैं। अब ये दोस्तों स्ट्रैटेजी हमारी लग गई। अब सीधा हम चलते हैं रिजल्ट्स के ऊपर कि भाई अगर हमने ऐसे बाय एंड सेल किया होता, एग्जिट करा होता, बाय एग्जिट बाय एग्जिट किया होता, तो कितना पैसा हम वोल्टास में बना सकते थे लास्ट ट्वेंटी ईयर्स के अंदर। तो वो दोनों चेक करते हैं। तो यहाँ दोस्तों एक्सेल शीट है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए पुराना डाटा है ये, ये जो यहाँ पर रिजल्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो आप यहाँ देख रहे हैं, ये देखिए ऊपर वाली शीट देखिएगा, नीचे वाली शीट मत देखिएगा। ये वन वीक के ऊपर मैंने बैक टेस्टिंग करी थी, ये मैनुअल बैक टेस्टिंग करी हुई है। और इसकी शुरुआत दोस्तों हमने करी है सन 2004 से, जिन्होंने पुरानी वीडियोस देखी है उनको अच्छे से पता है। तो हमने शुरुआत करी, पहला ट्रेड हमें मिला एक नवंबर 2004 को, और आज हम 2024 तक पहुंच गए हैं। यहाँ देखिए, और यहाँ पर हमने इसको पुराने डाटा के हिसाब से कंसीडर करा हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आ, जो बैक टेस्टिंग है ये है simple moving average के सिग्नल्स के ऊपर, और अभी हमने EMA लगाया था। तो पहले simple moving average से हमने कितना पैसा बनाया उसको एक बार चेकआउट करिए। तो simple moving average के हिसाब से वन मंथ के टाइम फ्रेम पे rsi का ब्रेकआउट वाला सिग्नल अगर हम पिक करते हैं तो यहाँ देखिए पहला ट्रेड उन्नीस रुपये का था, एग्जिट सत्तर रुपये में मिला, मल्टी बैगर पैसा हुआ, दस हज़ार रुपये आपके तब्दील हो गए छत्तीस हज़ार रुपये में, और छब्बीस हज़ार का प्रॉफिट आपने कमाया सिर्फ दस हज़ार की इन्वेस्टमेंट से। ये इन्वेस्टमेंट सिर्फ वन टाइम है, ऐसा नहीं कि हर महीने दस हज़ार लाना है या साल में एक बार दस हज़ार लाना है, बिल्कुल ऐसा नहीं। एक बार लगाया, ट्रेड करा, उस दस हज़ार को उसी में छोड़ दिया, दैट्स इट. तो SMA की बैक टेस्टिंग के अंदर दोस्तों जब हमने रिजल्ट देखा था, जितने भी हमने rsi के ट्रेड लिए ब्रेकआउट्स के ऊपर, और जब ब्रेकडाउन आया तो हमने एग्जिट करा, तो उसमें हमें एक रिजल्ट देखने को मिला वोल्टास के अंदर कि दस हज़ार रुपये आपके तब्दील हो गए थे सात लाख रुपए में, यानी सेवेंटी एक्स प्रॉफिट आ गया था SMA के और rsi के सिग्नल के ऊपर। ये रिजल्ट है। तो ये कुल मिलाकर के ये पैसा बन गया था कितना, सात लाख रुपए। क्लियर है? अब कंपैरिजन दिखाऊंगा, अब मैं आपको दिखाऊंगा कि EMA ने क्या करा, क्या EMA ने ये पैसा घटाया या ये पैसा बढ़ाया। और बीच में अगर आप देखेंगे इस पूरे बैक टेस्टिंग के रिजल्ट में सिर्फ नौ ट्रेड हमें मिले हैं, और नौ में से सिर्फ दो ही ट्रेड ऐसे हैं जो लॉस मेकिंग है, जिसमें से एक ट्रेड आप देखिए तेरह हज़ार रुपये आपका गया और इस ट्रेड में एक लाख चौंतीस हज़ार रुपये का नुकसान हुआ। इन्वेस्टमेंट भी बड़ी थी, लगभग पाँच लाख की इन्वेस्टमेंट थी। परसेंटेज टर्म में अगर आप देखेंगे तो भी थोड़ा बड़ा ही है ये नुकसान, लेकिन ऐसे मैंने क्या रिजल्ट दिया उसको दोस्तों देखना ज़रूरी है। अब दोस्तों यहाँ पर आप, मैंने शीट चेंज कर दी है, यहाँ पर आप देखिए अब यहाँ पर देखिए मैंने दोनों एक पेज के ऊपर लगा दिया है। पहला आप देखिए रिजल्ट आ रहा है R S I breakout with EMA. अब यहाँ पर हमने बात करी है एक्सपोनेंशियल moving average की, पिछली स्लाइड में हमने बात करी थी SMA की। तो यहाँ पर देखिए दोनों रिजल्ट मैंने लगा दिए, नीचे भी मैंने रिजल्ट लगाया है। अभी आप इसको इग्नोर करिए, ये वाला देखिए ये EMA का पूरा बैक टेस्टिंग का रिजल्ट है, नीचे मैंने SMA का भी लगाया। अभी मैं दोनों में एक डिफरेंस भी दिखाऊंगा आपको। तो अगर आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पर पहला जो आपको सिग्नल मिला वो मिला एक सितंबर 2004 को, और SMA के अंदर कब मिला था, नवंबर में। तो इसने सिग्नल एंट्री का थोड़ा सा जल्दी दिया। और अगर आप देख रहे हैं इसने बाय कराया सोलह रुपये बीस पैसे में और एग्जिट उसने सेम ही कराया, सत्तर पे एग्जिट कराया। और पहले जो दस हज़ार इन्वेस्ट आपने करे थे तो उसमें छत्तीस हज़ार बन गए थे, इसमें फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ बन गए। यानी इसके अंदर पैसा आप ज़्यादा कमा पाए क्योंकि आपकी एंट्री थोड़ा सा पहले हो गई थी। अब अब अगर आप थोड़ा नीचे देखते हैं, यहाँ देखिए ये SMA वाला पूरा बैक टेस्ट है, आप इसको देखेंगे ये SMA वाला है। तो इसमें एक नवंबर को एंट्री हुई थी, उन्नीस रुपये पे बाय करा था, तो यहाँ कितने बने थे, छत्तीस हज़ार। लेकिन अगर आप EMA वाले पे देखेंगे यहाँ कितने बने, फोर्टी थ्री थाउजेंड। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको एंट्री पहले मिल गई, तो ये एक एडवांटेज रहा। उसके बाद अगर हम देखें बाकी के ट्रेड्स, आप देखिए बाकी के ट्रेड्स चलते रहे, पैसा बनता रहा। दस हज़ार पहले चालीस हज़ार हुआ, फिर पचास हज़ार हुआ, फिर एक लाख हुआ, फिर अस्सी हज़ार रह गया, फिर दो लाख क्रॉस करा हमने, फिर तीन लाख क्रॉस करा, फिर वही स्टेबल हो गए, फिर चार लाख पैंसठ हज़ार बना। फाइनली दोस्तों हम पहुंच गए नौ लाख पचास हज़ार के आसपास। यहाँ तक दोस्तों हमने दस हज़ार रुपये को पहुँचा दिया ट्रेड कर करके। यहाँ पर होल्डिंग पीरियड्स भी ज़्यादा है, मंथ्स भी ज़्यादा है। और अगर जितना आपने टाइम स्पेंड करा है इसमें, जैसे कि आप देखेंगे इसमें बारह तेरह साल ही आप इन्वेस्टेड रहे, टोटल बीस साल नहीं रहे। जो बाकी पैसा बचा आप उसको बैंक में भी रख करके इंटरेस्ट कमा सकते थे जब तक एंट्री नहीं मिल रही थी, या किसी दूसरे स्टॉक में जो एंट्री मिल रही थी उसमें शिफ्ट कर सकते थे। तो बारह तेरह साल में अगर मैं इसका सी ए जी आर निकालूं तो इसका सी ए जी आर चले जाते हैं फोर्टी फाइव परसेंट से ऊपर, फिफ्टी परसेंट के आसपास ये सी ए जी आर आएगा जा करके। तो कितना ज़बरदस्त रिटर्न हमें देखने को मिला आ, सिर्फ ये सिग्नल पिक करके। और आपके सात लाख रुपए जो SMA के अंदर बने थे, इसके अंदर ढाई लाख रुपए ज़्यादा बने। तो ये हमें थोड़ी सी ज़्यादा इफेक्टिव दिखी। अब एक चीज़ यहाँ पर और दिखाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। एक ट्रेड है दोस्तों, जैसे कि आपने यहाँ नोटिस अगर करा है तो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। SMA के अंदर हमें दो दो ट्रेड में नुकसान हुआ था और यहाँ पर EMA के अंदर हमें एक ट्रेड में नुकसान हुआ, बाकी सारे प्रॉफिटेबल है। तो ऐसा क्या था, वो कौन सा ट्रेड था जिसके अंदर नुकसान हो गया? जैसे कि ये वाली देखिए, यहाँ डेट आ, मैंने लिखी हुई है जब मैंने एंट्री करी थी।
एक फैब 2022 को एक ट्रेड मिला था SMA की लाइन के ऊपर, जिसमें हमें नुकसान हो गया था एक लाख चौंतीस हज़ार का। लेकिन ठीक अगर हम देखें इसका सेकंड ट्रेड, यहाँ पर हमें एक फैब को कोई ट्रेड मिला ही नहीं EMA में। इसने हमें ट्रेड ट्रेड दिया तीन अगस्त 2020 में, और ये प्रॉफिटेबल ट्रेड है, ये अच्छा खासा पैसा बना के दिया। तो एक बार ये एनालाइज करते हैं कि एक फैब 2000 यहाँ पर ऐसा कौन सा ट्रेड मिल गया 2022 में जो हमें नुकसान दे नुकसान दे के गया और उसको EMA ने कैप्चर नहीं करा। तो एक बार चार्ट्स पे चलते हैं और यहाँ पर मैं सेटिंग्स में जाकर के सबसे पहले मैं लगा लेता हूँ SMA, ठीक है ना। SMA ने नुकसान दिया था और अब हम चलते हैं फैब 2022 में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए छोटी सी हौच-पौच यहाँ पर दिख रही है, इस पर थोड़ा सा फोकस करने की ज़रूरत है। यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा ट्रैप हो गया। तो यहाँ पर देखिए ये ट्रेड ना हमें यहाँ मिला था, ये देखिए यहाँ पर एक फैब 2022 नीचे डेट लिखी हुई है। इस कैंडल पे दोस्तों ये ट्रेड मिला था और जैसा कि हमारी strategy है कि जैसे ही आरएसआई क्रॉसेस अबोव करेगा moving average के, वैसे ही एंट्री करेंगे। तो देखिए इसने क्रॉसेस अबोव करा था, प्लस इस कैंडल का जो हाई था वो भी ब्रेक हो गया, ब्रेक हो गया था, तो हमें एंट्री मिल गई थी। लेकिन सडनली मार्केट रिवर्स हुई यहाँ से, दैट्स वाई रीजन आपको नुकसान हुआ। तो यहाँ देखिए यहाँ रिवर्स हुई तो यहाँ कहीं हमें एग्जिट करना पड़ा होगा। तो ये जो बीच का ये वाला पार्ट है ना, इसमें हमें क्या हुआ, लॉस हुआ। और उसी वजह से हमने देखा कि एक लाख चौंतीस हज़ार रुपये हमारे यहाँ पर माइनस में चले गए थे। ये ट्रेड हमें मिला था SMA के अंदर, लेकिन ये ट्रेड हमें क्या EMA के अंदर मिला था, ये दोस्तों फर्क आ रहा है। तो जैसे कि आपने देखा कि हमने ढाई लाख रुपए फालतू कमाए, लेकिन इसमें एक बड़ा रोल इस ट्रेड का भी है, उस ढाई लाख में एक लाख चौंतीस हज़ार इस ट्रेड के भी है। तो एक काम करता हूँ, मैं SMA की लाइन अब हटाता हूँ और SMA की जगह EMA लगाता हूँ। अब सिग्नल देखना, वही है, एक फैब की बात कर रहे हैं। यहाँ पर आप सिग्नल देखिए, अब क्या क्रॉसेस अबोव करा था, क्रॉसेस अबोव यहाँ करा था और यहाँ पर सिर्फ एग्जिट कराया था, नया ट्रेड यहाँ पर मिला नहीं था हमें। तो इसलिए जब हमने बैक टेस्टिंग करी तो हमें पता लगा कि वो ट्रेड आ ही नहीं रहा है EMA के अंदर। EMA में तो ये पुराना ट्रेड आया था और इस पुराने ट्रेड के अंदर एंट्री कराकर यहाँ एग्जिट करा दिया था और नया ट्रेड फिर अगस्त में आया था अगले साल। तो यहाँ पर EMA ने वो जो बीच में जो फ्लक्चुएशंस हुई थी ना उसको थोड़ा सा फिल्टर कर दिया। तो एक एक लाख चौंतीस हजार जो हमें माइनस हुआ था ना वो हमें यहाँ बच गया, ठीक है। तो एक तो दोस्तों मैंने ये नोटिस करा इस बैक टेस्टिंग के अंदर, और एक चीज़ जो मैंने नोटिस करी, जो आपने भी करी ली, आ, कुछ हद तक आ, कर चुके हैं आप नोटिस। मान लेते हैं कि आपने यहाँ पर ढाई लाख फालतू कमाए EMA में, ऐसे में हमने सात लाख कमाए थे, उसमें ढाई लाख हमने ज़्यादा कमाए, तो उस ढाई लाख में से एक लाख चौंतीस हज़ार मान लो तो काट देते हैं, ये जो नुकसान है ना एक लाख चौंतीस हज़ार का, इसको कम कर देते हैं, बचा कितना एक लाख बीस हज़ार। एक लाख बीस हज़ार भी आपको फालतू EMA दे रही है, उसका भी एक डिफरेंस आ रहा है। तो यानी हम सिर्फ ये नहीं कह सकते कि इस ट्रेड की वजह से ही वो ज़्यादा फिगर आ रही है, ऐसा नहीं है। इसको हटाने के बाद भी आप एक लाख बीस हज़ार प्लस में हो। तो ये दोस्तों दो चीज़ें हैं जो मैंने यहाँ पर नोटिस करी। अब आपका इसके बारे में क्या ख्याल है वो मुझे ज़रूर बताइएगा। काफ़ी लोग वन मंथ के टाइम फ्रेम पे इरिटेट होते हैं क्योंकि एक कैंडल एक महीने में बनती है, कब एंट्री देगी कब एग्जिट देगी, दो चार कैंडल साइडवेज चली गई तो हम इरिटेट हो जाते हैं कि भाई पाँच महीने तक कोई पैसा बना नहीं है और हम बहुत बोर हो जाते हैं। और मार्केट में देखिए दो सेगमेंट के लोग हैं, एक सेगमेंट का वो है जो मार्केट में एक्साइटमेंट के साथ काम करता है, उसको थ्रिल चाहिए, उसको इंट्राडे करना है, इंट्राडे से पैसा बनाया जा सकता है, मैं उसके खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन जो नहीं बना पा रहा है मैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूँ, उसको मार्केट में थ्रिल चाहिए। तो जो मार्केट में थ्रिल के लिए काम कर रहा है तो उसको थ्रिल तो मिल रहा है लेकिन पैसा नहीं मिल रहा, और जो मार्केट के अंदर पैसे के लिए काम कर रहा है उसको थ्रिल नहीं मिल रहा, उसको पैसा मिल रहा है। यानी कहने का मतलब ये है कि trading एंड इन्वेस्टमेंट से अगर आप पैसा कमा रहे हो और कंसिस्टेंट कमा रहे हो तो हंड्रेड परसेंट आपको उससे कोई थ्रिल नहीं मिल रहा मार्केट से, लेकिन आप पैसा बना रहे हो, आप वेल्थ क्रिएट कर रहे हो, क्योंकि trading और इन्वेस्टमेंट बोरिंग काम है। जो पैसा बना रहा है आप उससे पूछिए, ये एक बोरिंग काम है, ये एक्साइटमेंट वाला काम ही नहीं है। और जो इसको एक्साइटमेंट की तरह कर रहा है वो पैसा नहीं बना रहा है, उसको एक्साइटमेंट मार्केट बखूबी दे रहा है। तो ये था दोस्तों कुल मिलाकर के EMA और SMA का कंपैरिजन। कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। आपकी शिकायत होगी कि सिर्फ वोल्टास ही क्यों, तो मैंने आपको बोला शायद मैं कल आपको वीडियो प्रेजेंट करूंगा निफ्टी और बैंक निफ्टी, EMA SMA दोनों का आपको दिखा दूंगा कि कितना रिजल्ट दिया, कितना इन्वेस्टमेंट में रिजल्ट बनता, वो सारा चीज़ दोस्तों मैं प्रेजेंट कर दूंगा, चाहे पॉजिटिव चीज़ आए चाहे नेगेटिव आए, वट एवर कुछ भी आए, आपके सामने चीज़ें प्रेजेंट कर दूंगा। मैनुअली सारा बैक टेस्टिंग है, बहुत मेहनत लगती है, बहुत सारे घंटे वेस्ट होते हैं इसको एनालाइज करने में, सॉफ्टवेयर के थ्रू मैं नहीं कर रहा हूँ, तो, तो दैट्स वाई रीज़न ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग काम है, तो थोड़ा सा आप अप्रिशिएट कर सकते हैं अगर चीज़ें पसंद आए तो। चलिए यही है। तो आ, वीडियो वाइंड अप करने से पहले दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज़ की अनाउंसमेंट आपके साथ कर रहा हूँ। अभी मैंने इंट्राडे वर्ड का नाम लिया था थोड़ी देर पहले कि अगर इंट्राडे कर रहे हो तो पैसा नहीं बन रहा है, हालांकि ऐसा नहीं है, इंट्राडे से भी आप पैसा बना सकते हो, अच्छा सेगमेंट है, लेकिन करना आना चाहिए, साइकोलॉजी डेवलप्ड होनी चाहिए। तो हमने दोस्तों इसके ऊपर एक कोर्स डिज़ाइन करा है इंट्राडे trading के ऊपर, जिसमें हमने साइकोलॉजी, रियलिस्टिक टारगेट्स, क्या अप्रोच आपकी होनी चाहिए, क्या एक्सपेक्टेशन आपकी होनी चाहिए, एक साल में कितना पैसा बनाया जा सकता है उसके ऊपर बात की है। आ, क्या सेटअप होने चाहिए, तो एक स्कैल्पिंग का सेटअप, एक सिस्टमेटिक trading का सेटअप, साथ में इक्विटी कैश मार्केट के अंदर कैसे आप ट्रेड कर सकते हो, ये तीन चीज़ें दोस्तों मैंने इस कोर्स के अंदर आपको दी है और ये सारी चीज़ें आपको हम प्रोवाइड करा रहे हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको इसके लिए कोई पैसा नहीं देना है। बस थोड़ा बहुत आपसे काम कराऊंगा, वो ये है कि आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्रॉस चेक हम कर लेंगे और उसके बाद एक गूगल फॉर्म हमने प्रोवाइड कराया है डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में, उसको फिल करके भेज दीजिएगा और हम आपको एक से दो दिन के अंदर कोर्स प्रोवाइड करा देंगे। तो बस दोस्तों इतनी ही सी आपसे डिमांड है और इतनी सी रिक्वेस्ट है। बाकी दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करते हैं। कल वाली वीडियो ज़रूर देखना, निफ्टी बैंक निफ्टी के ऊपर दोस्तों मैं 99.9% ला रहा हूँ। चलिए यही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।